हेलो एवरीवन, आप सभी को इंडिपेंडेंस डे की ढेरों शुभकामनाएँ। आज हम बनाने जा रहे हैं Tricolour Sandwich. तो चलिए आइए बनाना शुरू करते हैं। Tricolour Sandwich बनाने के लिए मैं यहाँ पर इस तरह की बड़ी वाली वाइट ब्रेड यूज़ कर रही हूँ। आप यहाँ पर अपनी पसंद की कोई भी ब्रेड यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने एक शिमला मिर्च को बारीक कट कर लिया है, एक प्याज को मैंने स्लाइस में कट कर लिया है और एक गाजर को मैंने कद्दूकस कर लिया है। तो चलिए सबसे पहले हम इसकी ऑरेंज स्टफिंग बना लेते हैं। इसके लिए मैंने गाजर को एक बॉल में निकाल लिया है। अब हम इस गाजर में एक बड़ा चम्मच भर के मेयोनीज डालेंगे। इसके साथ ही हम इसमें एक बड़ा चम्मच केचप डालेंगे। इसमें हम थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। चटपटे फ्लेवर के लिए थोड़ा सा चाट मसाला ऐड करेंगे और साथ ही थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बस ये हमारी ऑरेंज स्टफिंग बनकर तैयार हो गई है। अब इसे ढककर हम साइड में रख देंगे। यहाँ पर मैंने एक ब्रेड ले ली है और इस पर हम ग्रीन चटनी लगाएँगे। ग्रीन चटनी को हम ब्रेड पर चारों तरफ अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। ग्रीन चटनी की रेसिपी मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर शेयर की है, इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। चटनी को अच्छे से फैलाने के बाद हम इस पर बारीक कटी हुई शिमला मिर्च डाल देंगे। यदि आप शिमला मिर्च न डालना चाहें तो इसकी जगह पर आप कद्दूकस किया हुआ खीरा भी डाल सकते हैं। अब हम इस पर थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर और चाट मसाला स्प्रिंकल कर देंगे और इसे हम एक दूसरी ब्रेड स्लाइस से इस तरह से कवर कर देंगे। अब हम वाइट कलर की लेयर तैयार करेंगे। इसके लिए मैं यहाँ पर चीज़ स्प्रेड का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो मेयोनीज भी लगा सकते हैं। चीज़ स्प्रेड लगाने के बाद या मेयोनीज लगाने के बाद इस पर हम अनियन की स्लाइस रख देंगे। इस पर भी हम थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर और चाट मसाला स्प्रिंकल कर देंगे और अब इसे चीज़ स्लाइस से कवर कर देंगे। चीज़ स्लाइस लगाने के बाद हम एक और ब्रेड लेंगे और इसे ब्रेड से कवर कर देंगे। और अब हम तीसरी लेयर तैयार करेंगे। इसके लिए हम ब्रेड पर सबसे पहले टोमेटो केचप लगाएंगे।
केचप लगाने के बाद हमने जो गाजर की स्टफिंग तैयार की थी, इसे ब्रेड पर हम अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। इसमें नीचे हमने हरी चटनी लगाई है और ऊपर टोमेटो केचप, तो इससे सैंडविच का टेस्ट तीखा और मीठा दोनों आएगा। ब्रेड को अच्छे से लगाने के बाद हम एक और ब्रेड स्लाइस से इसे कवर कर देंगे। अब हम इसे तवे पर सेकेंगे। इससे पहले हम इस पर थोड़ा सा बटर लगा लेंगे। मैंने अंदर किसी भी ब्रेड पर बटर का यूज़ नहीं किया है। यदि आप चाहें तो अंदर ब्रेड पर भी बटर लगा सकते हैं। चलिए अब हम इसे तवे पर दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे। अब ब्रेड की दूसरी साइड पर भी बटर लगा देते हैं। हमारा सैंडविच नीचे से सिक चुका है। अब हम इसे फ्लिप कर देते हैं। हमें इसे ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस ऐसा कलर आने तक इसे थोड़ा सा हमें सेक लेना है। तो चलिए हमारा सैंडविच दोनों तरफ से अच्छे से सेक चुका है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है, इसे बनाने में ज़्यादा समय नहीं लगता। तो जब भी आपको हल्की फुल्की भूख हो, आप झटपट इसे बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। तो बस हम इसे बीच में से कट कर लेते हैं। तो ये देखिए कितने बढ़िया हमारे तीनों कलर अलग-अलग दिख रहे हैं। तो देखा ना आपने कितने कम समय में हमारे कितने बढ़िया तिरंगा सैंडविच बनकर तैयार हुए हैं। तो आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।